आप सभी का नमस्कार यह हमारे आज के यूट्यूब चैनल के एपिसोड में आज हम आप लोग को दिखाते हैं कि GNSS बेस GCP का Ground Control Point लगते कैसे हैं जैसे कि आप देख सकते हैं यह हमारे ओफिस का प्रेमिसेज है इसकी एक छत है यहां पर हम लोग पिछले एक हफते से एक बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं हम लोग GNSS को और वेरिफाई कर रहे हैं कि उससे जो डेटा आता है कितने मिलीमीटर कितने संटीमीटर आता है नहीं करता है मैं संगर्श्राओ कैमरा में उपेंद्र मनी इत्रिपाथिक साथ आपका स्वागत करते हैं और हम दिखाते हैं वो पहला पॉइंट जहां से हम लोगों ने यह सर्वे शुरू किया था यह देखिए यह वो पॉइंट है जो हम लोग ने क्रॉस के को ले आब ही हम लोग का primary stationary यह जो point है इसमें पेंट लगा के हम लोग इसको पूरा पक्का कर देंगे तीसरा आज हम लोग इस जगह पर यह point लगाना जा रहा है है और आज हम लोग का primary objective है कि यह आखिर यह base यह लगाया कैसे जाए यह बनाया कैसे जाता है क्योंकि ज़्यादा तर क्या दिक्कत होती है कि base establish करे कहां तो सबसे पहले base establish करने के लिए हम लोग का ऐसा एक known point को होना चाहिए कि जहां पे वो लगे वो establish हो जहां पे हम लोग अगर हो सके तो हम लोग satellite data से भी उसको correlate कर सकते हैं उसके लिए क्या करता है सबसे पहले यह देखिए हम लोग का यह total इसके हैं स्टेशनरी है समय stable है यह हम लोग बड़े धिहान पूरवक establish को करते हैं इसके कुछ main 2-3 trick है कि सबसे पहले आप tripod को लगाई यह उसके बाद उसका आप level बनाई बिल्कुल horizontal यह जो आपको दिख रहा है यह इस बिल्कुल horizontal होना चाहिए horizontal होने के बाद जो हमारा हमने जो point लेना चाह रहे हैं जो चाह रहे हैं वो point हम लोग उपर से बिल्कुल measurement बिल्कुल उसका लेके सही आना चाहिए इसके लिए एक हम लोग का view point view angle होता है मैं चाहूंगा cameraman से कि उसको थोड़ा view ले जाके दिखा यह जैसा कि आप देख सकते हैं यह वो point है वो बिंदू है जो नीचे दिख रहा है अब यह देखिए पहली बार ऐसा होगा कि यह viewing angle जैसे देखते हैं अब नीचे देखिए वो कैसा दिख रहा है यह देखिए ट्राइपॉड है यह नीचे वो यह वाला point है वो यह देखिए इसको देखा कैसे जाता है यह देखिए ऐसे दूर से दिल लो ऐसे आख लगा के इसको एक आख सबसे important चीज है आख खुद हाथ लगा के बंद करिया आप लो फिर ऐसे करके देखिए यहां यह एक्जेक्ट वही point पे है वही point पे लगा है इसके बाद यह bubble आप लोग देख सकते हैं यह लगभग horizontal में है बिलकुल ठीक है तो चलिए अब मैं आप लोग को फिर इसको फिर से हम सेट करके दिमोंस्ट्रेट करके दिखाएंगे यह तो पूरा बढ़ी एक सेट अप तयार था यह नीचे गई है नीचे चलके हम आपको दिखाएंगे इसका डेटा लॉग इन कैसे होता है जै हिंद सर सर यह कहां से रिकार्डिंग बंद रहेंगा कर दो